आज हम बात करेंगे Crude oil pivot point support and resistance market trend or market range और देखेंगे Crude oil आज क्या होने वाला है फूरा details हम बात करेंगे पहले हम pivot point देख ले आज आज इक होन्ल आज हम थे ने अजट यो इस कुछपर आज का भी और देखेंगे 7ben आजींफछी आजी 109 00. Ḥक्योख और देखेंगे 523 00. Kadoka दिखेंगे 525 00. मैंने 4 hour का chart लिया आई है आप मुझे लगता है आपको याद होगा यह मैंने पहले वीडियो में एक range दिया था आपको तो एक वह range में ही था उस दिन पूरा लास्ट टू डेस एक range में ही था अब देख सकता है यह एक range का last point है यहां पर और जो मैंने दिया हुए around 41.60 round तो वहां पर आप देख सकते है क्योंकि इहां से market फिर से नीचे आ सकता है ठीके तो क्यों मैं मतलब क्यों आ सकता है market उसका उपर हम बात करेंगे आप देख सकते है पहले 20 moving average जब breakout हुआ उसका बाद यह 20 moving पर इसको एक resistance बना के आ रहा है जीचे फर्स्ट टाइम सेकंड टाइम यह रिजिस्टेन बनाया थर्ट टाइम फोर्ट टाइम फिफ्ट टाइम और यह मुझे लगता है यहां से भी फिर से नीचे आ सकता है लेकिन यहां पर एक बात देखना पड़ेगा एक बात जब यह market फर्म हो रहा है यहां पर यहां पर देख सकता है जो एक lower low था क्योंकि यहां से continuous lower low बना के आ रहा था तो लेकिन यहां पर first time attempt किया था लेकिन lower low नहीं बना है तो अगर market उपपर निकल गया यह जो पहले higher थ 50 का आसपाल जो high point है इसको breakout करके एक नया high बनाया बनाया अगर बना सकता है तो मुझे लगता है market फिचे उपर जानगा को सेज़ करेगा तो इसलिए पहले आपको यह confirm होना चाहिए कि market यह level जो दिया हुआ है तो इसको breakout कर पता है या नहीं पता वह यह हो गया for hour to 15 minute में हम एक जेक्ले हम एक रेंज में ही है वहीं रेंज में ही है तो आहां से मुझे लगता है इसको अगर तोर पाएगा मुझे लगता है market उपर जा सकता है लेकिन उपर जा सक्ते है तो जदा जिदा कितना जा सक्ता है आप देखने के लिए हम एक कम करेंगे एक MOVING AVEREERS यूज कर तो इसको एक मैंने रिजिस्टेंट बना के दिया हुआ है जिसे 4329 और जब मार्केट वहां तो आएगा तो मुझे लगता ही है 50 मोविंगे पर भी आके यहां पर एक रिजिस्टेंट बन जाएगा तो इसलिए मैंने एक रिजिस्टेंट लाइन ड्रो कर दिया हुआ पर तो मार्केट रिजिस्टेंट लाइन कहां पर है 4328 में तो अगर इसको ब्रेक आउट कर दिया जैसे 4170 का आसपास मार्केट क्लोज हो गया तो यहां से आप बाई जा सकता है कहां तक 4328 अगर आप 5 मिनित में देखे तो आप देख सकता है यहां पर तो मार्केट कॉंटिनुसली एक ही जेगा में रुका हुआ है अगर मार्केट फाइप मिनित में आपने यहां पर देख सकते हैं एक हायार हाय बना की है 200 मोविंग एवरेस को तोड़ा हुआ है तो शॉट टाइम में मुझे देखा ही दे रहा है मतलब यह उपर जाने का कॉसिश कर रहा है अराउं 4328 टक अलमस्ट 200 पोइंट तो अगर आप बाई लेगा तो इसका उपर ही लेना चाहिए रहेगा 4163 में मुझे रेजिस्टें दिया हुआ है तो रेजिस्टें का उपर जाचेंगा 4175 में आप बाई जा सकता है यहां पर तो आप यू एंजोए इस वीडियो इफ यू लाक दिस if please like and subscribe thanks for watching